हमने बिना जॉइंट के Nepali topi बनाई है, फुल साइज में बनाई है। इसका ऊपरी हिस्सा बिल्कुल काइट की तरह है। ये हमने किस तरीके से बनाया इसकी वीडियो शुरू करेंगे। सिंपल से हंड्रेड फंदे हमने ये डाल लिए हैं, सौ फंदे। अब इसे हम बारह नंबर की सिलाई से बिनेंगे। हम Gol Silai से बिन रहे हैं, आप लोग दो सिलाइयों से भी बिन सकते हैं। ये सिलाई के फंदे हम Gol Silai में ले लेंगे, उल्टी सिलाई बिनते हुए। पूरे फंदे इसी तरीके से उल्टे उल्टे बिन लेंगे। पूरे फंदे हमने Gol Silai में ले लिए हैं। अभी हमने उल्टी उल्टी सिलाई बिनी। अब यहाँ से एक सिलाई सीधी बिनेंगे। ये शुरू का फंदा है तो इसे ज़रा टाइट कर लेंगे। एक लाइन सीधी सीधी बिन रहे हैं, एक लाइन उल्टी उल्टी। अभी उल्टी लाइन हमने बिन ली है, अब हम सीधी लाइन बिनेंगे। इसके बाद फिर उल्टी, फिर सीधी, इस तरीके से इसे बिन लेंगे। इसके बाद फिर हम बताएंगे आपको कि कैसे करना है। चार सिलाई हमने उल्टे बिन लिया है और तीन सिलाई सीधा, सात सिलाई हमने ये बिन लिया है। अब सात सिलाई बिनने के बाद यहाँ से हम दो फंदों का एक करेंगे। ये दो फंदे ले लिए हैं, दो का एक कर लिया है। अब यहाँ से हमने फंदे घटाए हैं। यहाँ पर हम एक सेफ्टी पिन लगा लेंगे अपने आइडिया के लिए। दूसरी लाइन में हमने फिर यहीं से घटाना है तो हमें ध्यान रहेगा। अब इसमें सौ फंदे हैं, पचास फंदों के बाद हम फिर फंदा बढ़ाएंगे। यहाँ पर हमने फंदा घटाया है, तीन फंदे ये बिन लिए हैं, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे हमने ये बीन लिए हैं। एक, दो, दो फंदे लाल कलर से और दो फंदे क्रीम कलर से। एक, दो, दो फंदे लाल से और दो क्रीम से, और बाकी फंदे जिस कलर से हम बीनते हुए आ रहे हैं उसी कलर से बीन लेंगे। अब 49 फंदे हमने ये फंदा घटाने के बाद 49 फंदे बीन लिए हैं, उनपचास फंदे। अब यहाँ से हमने एक फंदा बढ़ाना है, ठीक आधा हो गया। यहाँ से हमने फंदा घटाया था, अब यहाँ से फंदा बढ़ाएंगे। फंदे उतने के उतने ही रहेंगे जितने थे। अब यहाँ से एक फंदे का हम दो बना लेंगे। एक बार पीछे से बिन रहे हैं, एक बार आगे से। आप इस तरीके से भी फंदा बढ़ा सकते हैं, नीचे से उठा के भी फंदा बढ़ा सकते हैं, किसी भी तरीके से यहाँ पर फंदा बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ से हमने फंदा बढ़ाया है तो यहाँ पर भी हम एक सेफ्टी पिन लगा लेंगे। अब ये हमें ध्यान रखना है। यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे और यहाँ से एक फंदा घटाएंगे, फंदे उतने के उतने ही रहेंगे। एक साइड उस टाइम हमारे पचास फंदे थे, एक साइड उनपचास फंदे, क्योंकि एक फंदा हमने यहाँ से घटा लिया था। फिर यहाँ से एक फंदा बढ़ा लिया है। अब पचास फंदे इस साइड हो गए, पचास इस साइड।
उल्टी उल्टी लाइन हमने ये पूरी बीन ली है। अब अभी हमने उल्टी लाइन में यहाँ पर दो फंदों का एक किया था। एक लाइन में करेंगे और एक सिलाई में नहीं करेंगे। इस सिलाई में हमने किया था तो अब इस सिलाई में हम दो फंदों का एक यहाँ पे नहीं करेंगे। यहाँ से अब हमको सीधी लाइन बिननी है। अब जो दो लाल से दो क्रीम से हमने जो बिने थे ये फंदों को इसी तरीके से दो जो लाल से बिने हैं दो लाल से ही बिनेंगे, सेम कलर से उसी तरीके से रिपीट करेंगे जो पहली लाइन में बिना था। अब हमारी यहाँ पर दूसरी सेफ्टी पिन आ गई है। यहाँ से हमको फंदा बढ़ाना था। अभी हमने इससे पहली वाली लाइन में यहाँ पर फंदा बढ़ा रखा है, तो इस लाइन में कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे, पूरी लाइन सीधी सीधी बीन लेंगे। अब ये सेफ्टी पिन आ गई है। यहाँ पर हमने दो फंदों का एक करना है। इससे पहली वाली लाइन में जब सीधी लाइन हमने बीनी थी इसमें हमने कोई फंदा नहीं घटाया था, तो दूसरी लाइन में अब हम घटा लेंगे। यहाँ से उल्टी लाइन बीनेंगे और दो फंदों का एक कर लेंगे। अब यहाँ पर दो कलर ही आ गए। पहली लाइन में हमने दो फंदे बिने थे, दूसरी लाइन में उसी को रिपीट कर लिया था। दो लाइन सेम बनानी। अब इस लाइन में जो पहला वाला लाल फंदा है इसको इस कलर से बीन लेंगे। अब यहाँ पर एक लाल से बीन लिया, इसको भी लाल से बीनेंगे, बीनेंगे दो ही फंदे, दो फंदे बीन लिए। अब एक इस कलर से बीनेंगे।
एक यहाँ से लेंगे, तब ये डिजाइन हमारा इस तरीके से आएगा। बाकी फंदे इस कलर से बुनने हैं। दूसरी लाइन में फिर इसी को रिपीट करेंगे। दो लाइन होने के बाद फिर इस फंदे को पहला वाला जो लाल कलर है इस कलर से बीन लेंगे उसे। यहाँ पर दो लाल बीनेंगे, फिर एक यहाँ से ले लेंगे, दो ये क्रीम कलर से बीनेंगे। इसी तरीके से ऊपर को इसे बीनेंगे। अब हमारी दूसरी वाली ये सेफ्टी पिन आ गई है। यहाँ से हमको फंदा बढ़ाना था, इस सेफ्टी पिन से घटाना था और यहाँ से बढ़ाना था। एक फंदे के दो कर लेंगे। आप फंदा किसी भी तरीके से बढ़ा सकते हैं। एक बार ये बीन लिया, पीछे की साइड से ले लिया, एक बार आगे की, एक फंदे के हमने दो बना लिए, एक फंदा यहाँ से बढ़ गया। अब इसके बाद जो दूसरी लाइन होगी उसमें हम कोई फंदा यहाँ पे नहीं बढ़ाएंगे, एक एक फंदा छोड़ेंगे, एक फंदा एक सिलाई छोड़ के यहाँ से फंदा घटाएंगे, एक सिलाई छोड़ के यहाँ से फंदा बढ़ाएंगे। इसी तरीके से इसे ऊपर को बीन लेंगे। यहाँ से हमने फंदे घटाए और यहाँ से फंदे बढ़ाए, इस सेफ्टी पिन से घटाए, इस सेफ्टी पिन से बढ़ाए। इस तरीके की तिरछी हमारी टोपी आएगी इस तरीके से। और टोपी की लंबाई चौड़ाई नाप के दिखाएंगे। टोपी की लंबाई साढ़े सात इंच और इसकी चौड़ाई आठ इंच। टोपी की लंबाई पूरी हो गई है। अब जो हमने ये सेफ्टी पिन लगाई थी, यहाँ से फंदे घटाए थे, इसको भी खोल दिया, यहाँ से बढ़ाए थे। अब इसकी लंबाई पूरी हो गई है। अब ऊपर का हिस्सा नाप लेंगे। नौ इंच, नौ इंच ऊपर हो रहा है। अब ये नौ इंच हो रहा है, साढ़े चार इंच पे हम, यानी कि ठीक आधे पे, यहाँ पर हम सेफ्टी पिन लगाएंगे साढ़े चार इंच पे। एक इस साइड लगा देंगे, एक इस साइड।
अब यहाँ से ध्यान से देखिएगा, जहाँ से हमने फंदे बढ़ाए वहाँ से बिनेंगे आप। जहाँ से, यहाँ से तो हमने फंदे घटाए हैं और यहाँ से बढ़ाए। अब जहाँ से फंदे बढ़ाए हैं वहाँ से हमें पांच फंदे बिन लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर इसको इस तरीके से पलट लेंगे। फिर ये पांच फंदों को बीन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे बिन लिए हैं। एक फंदा यहाँ से बिनेंगे, छः। अब इधर को पलट लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे बिन लिए, एक फंदा यहाँ से ले लेंगे। अब हमारे पास सात फंदे हो गए। फिर इधर को पलट लेंगे, फिर ये सात फंदों को बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। एक फंदा यहाँ से ले लेंगे, आठ हो जाएंगे। फिर इसको इधर को पलट लेंगे, फिर ये आठ फंदों को बिनेंगे। एक यहाँ से ले लेंगे नौ, फिर नौ फंदों को बिनेंगे, फिर एक यहाँ से ले लेंगे दस। इसी तरीके से पूरे हमने जहाँ तक ही सेफ्टी पिन लगाया, ठीक आधे तक दोनों साइड हमने सेफ्टी पिन लगा लिया है। यहाँ तक इसी तरीके से बिनेंगे। इसके बाद हम आपको बताएंगे आगे क्या करना है। इसको बिनते हुए हम पूरा आधा तक इसे ले आए। अब यहाँ पर भी सेफ्टी पिन आ गई है और इस साइड भी हमारी सेफ्टी पिन आ गई है, यानी कि ठीक आधा हो चुका है। आप लोग फंदे गिन के भी इसे आधा आधा कर सकते हैं, फंदों का आधा एक साइड आधा एक साइड। अब यहाँ से आधा हमने बना लिया है। अब ये सेफ्टी पिन को निकाल देंगे दोनों साइड से।
अब ये फंदा हमने बिन रखा है, ये निकाल लिया। अब इस फंदे के साथ एक फंदा यहाँ से, अभी तक इसको हम एक फंदा यहाँ से ले रहे थे तो इसको इधर को बिनते हुए ला रहे थे। अब हम इस फंदे के साथ इस फंदे को, ये दो फंदे ले लिए, दो का एक कर लिया, फिर इसको इधर को मोड़ेंगे, ये फंदा बिन लिया, फिर यहाँ पे ये दो फंदे, दो का एक कर लिया, दो बार करना है। फिर ये पूरे फंदों को हम बिन लेंगे। अब यहाँ से भी इसी तरीके से करेंगे, एक फंदा यहाँ से ले लिया, एक दो ले लिए, दो फंदों का एक कर लिया, फिर इसको इधर को मोड़ लेंगे, पहला फंदा ये बिन लिया, यहाँ पे दो फंदों का एक कर लेंगे। अब ये पूरी सिलाई बिनेंगे, फिर यहाँ पे इसी तरीके से फिर करेंगे, एक फंदा इधर से ले लेंगे जो फंदे हमने बिने हुए हैं, एक इधर से, तो दो फंदों का एक कर लेंगे। फिर यहाँ पे दो फंदों का एक यहाँ कर लेंगे, क्योंकि अब हमको एक एक फंदा ये घटाते हुए जाना है। इसी तरीके से पूरा बिन लेंगे। इस तरीके से यहाँ से फंदे घटाते हुए हमने अब हमारे पास सिर्फ पांच फंदे बचे। ये पांच फंदों को अब इस तरीके से बंद कर लेंगे। एक फंदा यहाँ से ले लिया, एक फंदा ये ले लिया, यहाँ पर दो फंदों का एक कर लिया, पीछे से दो ले लिए, एक आगे वाली सिलाई से, तीन फंदों का एक कर लिया। फिर इसे पीछे वाली सिलाई में डालेंगे, पीछे से दो ले लेंगे, एक आगे से, तीन फंदों का एक कर लेंगे।
ऊन को यहाँ पे अब कट कर लेंगे। अभी डोरी को हम क्रूसिया से अंदर डाल देंगे। इस तरीके से हमारे चौकोर में फंदे बंद हुए, काइट की तरह बन जाएगा। टोपी हमने पूरी बना ली है।
अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।